नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में जिसका नाम है Online Selling Tips. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि हम Flipkart पे काम कर रहे हैं, छोटे से लेके बड़ा सेलर, नया सेलर, पुराना सेलर, जो भी है। हम सोचते हैं कि हमारे ऑर्डर्स कम आते हैं, हमारे ऑर्डर्स आते ही नहीं हैं, हमारे ऑर्डर्स ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी तक आते हैं। जब हम दूसरे सेलर्स को देखते हैं वो हंड्रेड ऑर्डर्स ला रहे होते हैं, वो टू हंड्रेड ऑर्डर्स ला रहे होते हैं, उनके लिए अलग अलग कार आती है Flipkart की तरफ से पिकअप करने के लिए, एक गाड़ी में माल नहीं आता उतना। बट हमारा क्या है, हमारे पंद्रह ऑर्डर, बीस ऑर्डर, क्यों ऐसा क्यों होता है दोस्तों? Every seller on the Flipkart, उसको क्यों नहीं चीज़ें मिल पाती, क्यों नहीं उसको सही रास्ता मिल पाता, क्यों नहीं उसको सही डायरेक्शन मिल पाती कि वो भी हंड्रेड ऑर्डर्स पर डे लाए। उसी के बारे में बात करेंगे दोस्तों। आज मैं पांच पॉइंट आपको बताऊंगा जिससे आपके खुद, अगर आपने उस पांच पॉइंट को अपना लिया, अपनी नोटबुक्स में लिख लिया, तो आपके भी ऑर्डर्स आ सकते हैं। पहला सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो मेरी नज़र में है, सबसे पहले आप जो भी ऑर्डर आप भेज रहे हैं, जैसे आप सिंगल पीस, डबल पीस, उसका कॉम्बो बनाना स्टार्ट करिएगा। जैसे अगर आप टी शर्ट्स का कोई बिजनेस कर रहे हैं, ऑनलाइन बिजनेस, तो दो टी शर्ट का कॉम्बो बनाइए, सेम शिपिंग लगेगा, कस्टमर भी लेना पसंद करेगा, प्लस प्राइस भी कम होगा और आपकी सेल भी बढ़ेगी और पर डे के ऑर्डर्स भी इंक्रीज होंगे। सपोज करिए आप सिंगल आइटम के सारे ऑर्डर सेल कर रहे हैं, जिस टाइम भी आपने कॉम्बोज के ऑर्डर डाल दिए, आपने एक ऑर्डर में दो आइटम डाल दी, दो आइटम डालने के बाद क्या होगा, कस्टमर को शिपिंग सपोज देनी पड़ रही है एट्टी रुपीज़ सिंगल पीस की, वो दो पीस की देनी पड़ेगी सिर्फ एट्टी रुपीज़। तो कस्टमर कहेगा मैं ये लेता हूँ, फिर मैं दो टी शर्ट ले लेता हूँ, मैं दो शूज़ ले लेता हूँ, मैं दो जैकेट्स ले लेता हूँ, जो भी एक्स वाई जेड आप जो भी बिजनेस कर रहे होंगे, तो आप कॉम्बोज में आप ये रखिएगा कि मेरा पहला मोटिव रहेगा कि अपने प्रोडक्ट लिस्ट करना, उसके बाद जो प्रोडक्ट की हाई डिमांड है उसके कॉम्बोज बनाना, जिससे आपकी सेल भी इंक्रीज होगी, कस्टमर को भी फ़ायदा होगा और Flipkart की भी इमेज और जो कंपनी है उनकी भी सेल बढ़ेगी। दूसरा जो मेरी नज़र में इम्पॉर्टेंट पॉइंट है वो है दोस्तों प्राइस सजेशन बाय Flipkart. आपने देखा होगा जब आप लॉगिन करते हैं अपने सेलर पैनल पे तो स्टार्टिंग ऑप्शन में ही आपको दिख जाता है price suggestion, then metrics, then उसके बाद आपको दिखता है रिटर्न्स वगैरह, वो सब दिखते हैं, एस पी एफ क्लेम दिखता है। तो प्राइस सजेशन में अगर आपके कोई प्रोडक्ट्स आते हैं, सपोज आपने hundred, two hundred, three hundred listing करी है, उसमें से फोर या फाइव ऐसे प्रोडक्ट आते हैं जिसकी Flipkart खुद पिक करता है कि इसका प्राइस अगर इतना होता तो इसकी सेल डबल होती।
तो ज़रूर दोस्तों उस प्राइस सजेशन को देखिए, समझिए कि वो प्राइस उतना क्यों करा है Flipkart ने, क्योंकि आपकी सेल बढ़ेगी, आपकी ग्रोथ बढ़ेगी और आप एक दिन में हंड्रेड टू हंड्रेड ऑर्डर्स ला सकते हैं। मेरी नज़र में तो दोस्तों ये सबसे बढ़िया तरीका है कि Flipkart ने और सारे तरीके अपना अपनाते खुद ही रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ली कि हम ही खुद सेलर्स को बताएँगे कि आप इतना रेट करेंगे तो आपकी सेल बढ़ेगी। तीसरा दोस्तों सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट मेरी नज़र में ये भी है कि आप सोचते हैं कि आफ्टर लॉकडाउन अब माल लेने नहीं जाना, स्टॉक नहीं लेना, स्टॉक्स न्यू स्टॉक नहीं लाना, कोई जो चल रहा है वो चल रहा है। जैसे हंड्रेड आइटम्स हैं उसमें से ट्वेंटी चल रही हैं, बस वही चली जा रही हैं। पर दोस्तों ऐसा मत कीजिएगा, मार्केट जाइए, कोई नहीं कह रहा आपको कि आप पचास नए प्रोडक्ट लाइए, आप बीस नए, आप दो दो तीन तीन चार चार लाइए, पाँच पाँच लाइए, इतने प्रोडक्ट से ही शुरू कीजिए और नए प्रोडक्ट लाना, जिससे आपकी सेल ग्रोथ होगी। कस्टमर भी डिमांड करता है न्यू प्रोडक्ट्स की। एक प्रोडक्ट की अगर आपने शॉप में वैरायटी नहीं रखी या आपके ऑनलाइन स्टोर में वैरायटी नहीं रखी तो कस्टमर रिपीट नहीं होता। कहता है यार यहाँ पे तो अलग अलग आइटम्स हमेशा आती रहती हैं, यहाँ पे सेम ही चलती हैं सिर्फ। तो दोस्तों इसका भी ध्यान करिएगा, न्यू प्रोडक्ट्स और न्यू लॉन्चेस ज़रूर लाते रहिएगा अपने सेलर पैनल पे। नेक्स्ट है दोस्तों कि जो नए सेलर्स होते हैं, जो स्टार्टिंग वाले सेलर्स होते हैं, वो सोचते हैं कि यार हमने हंड्रेड ऑर्डर्स दे दिए, अब उसकी पेमेंट आएगी कि नहीं आएगी ये तो पता ही नहीं हमें। लेकिन दोस्तों ऐसा कुछ नहीं होता, जो जो ऑर्डर्स डिलीवर्ड करता है Flipkart, according to the Flipkart policy and guidelines, जो ऑर्डर डिलीवर्ड होंगे उसकी पेमेंट सेलर्स को ज़रूर आएगी। जो ऑर्डर्स डिलीवर्ड नहीं होंगे उसकी सेल जो पेमेंट है वो सेलर्स को नहीं आएगी। ठीक है दोस्तों, ये अपने माइंड से निकाल दीजिए कि पेमेंट्स नहीं आएगी या डिलीवर्ड हो गए या ऑर्डर्स कैसे, अपना अपने आप आप अपने ऑर्डर्स को चेकआउट कीजिए, एक एक ऑर्डर आईडी लिखिए और चेक करिए पेमेंट आई है कि नहीं आई। और next and the last is the stock updation. Stock updation दोस्तों की अगर आपने लॉकडाउन के बाद जब हम माल लाए थे तो हमने थोड़ा टाइम तक पंद्रह बीस दिन तक तो अपना पुराना स्टॉक क्लियर किया था। उसके बाद हमने सप्लायर या वेंडर से बात करी कि हमने नया स्टॉक लेना है, then उनके कॉन्टैक्ट बेसिस पे उन्होंने न्यू माल जो है सेंड किया, न्यू स्टॉक भेजा। उसके बाद हमने दोबारा दोबारा लेते रहे, then एक चेन और साइकिल स्टार्ट हो गई बननी आफ्टर लॉकडाउन। तो ऐसा ज़रूर रखिएगा, अगर आपका कोई प्रोडक्ट चल जाता है, आपके प्रोडक्ट के ज़्यादा ऑर्डर्स आते हैं तो उसका स्टॉक होना आपके पास बहुत ज़रूरी है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये पांच पॉइंट थे अपने ऑर्डर्स और अपने ऑनलाइन स्टोर में ज़रूर लाइएगा और बताइएगा वीडियो कैसी लगी। सपोर्ट और शेयर करके इस वीडियो को अपना बनाइएगा। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसका नाम है online selling tip. Thank you.